Hello everyone, कैसे हैं आप सब? Welcome to my channel, मेरी चानल पर आपका स्वागत है तो पिछले वीडियो में हमने सीखे थे कुछ sentences जिन्हें advanced English में कैसे बोलते हैं तो इसी रो में आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ कुछ और नए sentences उमीद है पिछले वीडियो में जो sentences मैंने आपको बताये थे आपने वो सारे sentences रट लिये होंगे और आप उसे practice भी कर रहे होंगे तो जिसने वो वीडियो नहीं देखा है आई बटन को क्लिक करके वीडियो देख सकते हैं और लिंक आपको description box में भी मिल जाएगा तो आईए शुरू करते हैं आज के वीडियो को जिसमें मैं आपको बताऊंगी कुछ और sentences जिसे आप impressive और effective English में कैसे बोल सकते हैं तो आईए शुरू करते हैं I am bit busy आपका friend आपको बुला रहा है और आप कह रहे हैं मैं थोड़ा व्यस्त हूँ तो कैसे बोलेंगे I am bit tied up Why are you so angry तुम इतने नाराज क्यों हो तो आप कैसे बोलोगे Why are you so pissed off Then it's not so difficult ये बहुत मुश्किल नहीं है तो कैसे बोल सकते हैं It's not a rocket science आपके किसी friend की शादी हो रही है और वो आपको बता रहा है I am going to get married मेरी शादी होने वाली है तो वो उसे ऐसे भी कह सकता है He can say I am going to tie a knot Then you are so beautiful तुम बहुत सुन्दर हो इसे कह सकते हैं You are drop dead gorgeous You are so lucky तुम बहुत भागिशाली हो You are so yummy आपको किसी को कहना है I like you a lot मैं तुम्हें बहुत पसंद करता हूं आए कुछ और वर्ट की प्रैक्टिस करते हैं Keep the secret इसे राज रखना मंस्द वर्ड I made a big mistake मैंने बहुत बड़ी गलती कर दी You can say I screwed up Don't be stupid Don't be a jerk I don't have money मेरे पास पैसे नहीं है I am broke So students practice these words इन वर्ड्स को जादा से जादा इन sentences को प्रैक्टिस कीजे और आप देखेंगे कि आपकी English में day by day improvement होता जाएगा अगर आप किसी और sentence को advanced English में कैसे बोलेगे जानना चाते हैं तो मुझे comment section में लिकर बताइए मैं next video में जरूर उस sentence की advanced English लेकर आऊंगी So students आज के लिए इतना ही Please like, share and subscribe See you soon Bye Bye